हेलो दोस्तों, हैप्पी शरद पूर्णिमा। आप सभी लोग कैसे हैं? चलिए आज इसी उपलक्ष्य में हमने बनाया बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार चावल का खीर। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा खीर बनके तैयार हुआ। इतना टेस्टी, इतना यमी बना था ना कि हम क्या बताएँ, हर चीज़ का फ्लेवर इसमें आ रहा था, बहुत ही अच्छा। तो इस प्रकार से आप बनाइए और इंजॉय करिए। तो सबसे पहले हमें करना ये है कि वन फोर्थ कप हमने चावल भिगो दिया था। अच्छे से तीन चार पानी से वॉश करके इसको भिगो दिया था और एक घंटे के लिए हमने छोड़ दिया। फिर अब चलिए दूध लेते हैं। दूध में हमने डाला है केसर, उसको भी रखते हैं साइड में। तो इस चावल को अब हम मिक्सी के जार में पीस लेते हैं। मतलब पीसना नहीं है, एक बार, सिर्फ एक बार चर्न करना है, ज़्यादा बिल्कुल मत करिएगा, नहीं तो ये अच्छे से पिस जाएगा तो आपका खीर बिल्कुल अच्छा नहीं बनेगा। तो ये हमारा तैयार हो गया। ये देखिए दरदरा होना चाहिए, बस एक बार बटन दबाइए और तुरंत बंद कर दीजिए। तो ये देखिए इस प्रकार से हमारा चावल बन गया है। मतलब एक चावल में ना तीन चार टुकड़े हो जाने चाहिए, बस इसी तरीके से ये परफेक्ट। अब इसको रखते हैं साइड में। हमने लिया है एकदम छोटू सा कढ़ाई, उसमें डालेंगे थोड़ा सा देसी घी, मतलब एक डेढ़ चम्मच के करीब, और कुछ मेवे डालेंगे तो इसको कट कर लेते हैं। तो बादाम, काजू हमने थोड़ा कट कर लिया है, पिस्ता वगैरह, और नारियल को हमने कद्दूकस कर लिया है, या तो उसको भी छोटे-छोटे ऐसे स्लाइस कर लीजिए, मतलब टुकड़े में काट सकते हैं, लेकिन हमने कद्दूकस कर लिया है नारियल को। तो ये सब तैयारी पहले से कर लीजिए ना, तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। मात्र 10 से 12 मिनट में हमारा खीर बनके तैयार हुआ है। अब हम जलाते हैं गैस, कढ़ाई रखे हैं। अब उसमें डालेंगे मेवे को। तो मेवे को थोड़ा सा हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, फ्राई कर लेंगे हल्का फुल्का, ज़्यादा नहीं करना है। तो ये देखिए हमारा हो गया है। अब इसको निकाल लेंगे। तो इस तरीके से अगर आप खीर बनाते हैं, बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार, और बना के सबको खिलाएंगे ना तो सब वाह वाह करेंगे, क्या मज़ेदार खीर बना है।
तो एक चम्मच के करीब हमारा देसी घी उसमें बचा हुआ था, उसी में हमने डालना है चावल। तो जो हमने चावल हल्का सा दरदरा रखा है ना पीस के, उसको डाल दीजिए। ये बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि चावल हमारा ज़्यादा पीसे ना। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा बन गया है, बहुत ही परफेक्ट बना है। तो घी में थोड़ा सा हम भून लेंगे ना, इसमें होता क्या है, जब खीर खाएँगे ना तो सोंधापन लगता है, अच्छा लगता है। उसमें डाल दिए हमने एक कप के करीब दूध। दूध कच्चा डालिए या बॉयल किया हुआ डालिए, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो हमने एक कप डाल दिया है, एक कप बाद में, मतलब टोटल की मान के चलिए डेढ़ पौने दो ग्लास के करीब हमारा दूध पड़ा है, वन फोर्थ कप चावल में। तो चावल इसमें ज़्यादा नहीं पड़ता है, बहुत ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं बहुत गाढ़ा बन जाएगा। तो दूध और चावल को अच्छे से पहले पका लेते हैं और घी डाल के भूनने से चावल को बहुत जल्दी से ये चावल पक भी जाता है। तो ये देखिए खूब अच्छे से धीमी आंच पे इसको पकाते रहिए जब तक चावल गल ना जाए। तो चलिए इसको पकाते रहते हैं और बिल्कुल चलाते रहते हैं इसको। अब क्या करेंगे, इधर धीमी आंच करके हमें एक मतलब तीन से चार चम्मच हमने लिया है दूध और एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर। तो ये आपको अगर नहीं डालना है तो स्किप कर सकते हैं, हमने तो डाला था तो बहुत ही मज़ेदार ये खीर बन के तैयार हुआ है। थोड़ा सा डाल दीजिए, टेस्ट बदल जाता है। तो आज शरद पूर्णिमा था तो हमने कहा आपके साथ ये वीडियो हम शेयर करते हैं, क्योंकि बहुत ही मज़ेदार भोग बना के हमने लगाया था शरद पूर्णिमा के दिन। तो ये हमारा खीर बहुत अच्छे से तैयार हो गया है। चावल को चेक कर लिए हैं, चावल भी अच्छे से पक गया है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने केसर का धागा भिगो के रखा था ना, उसको डाल देंगे। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है दोस्तों। अगर आपके पास ये भी है तो ज़रूर डालिए। फिर हमने कस्टर्ड पाउडर डाल दिया है। ये सब पकने के बाद ही करिएगा। अब कस्टर्ड पाउडर डाल के गैस को एकदम धीमी आंच पे करके इसको थोड़ी देर पका लीजिए, क्योंकि कस्टर्ड पाउडर है ना तो इसको पकाना ज़रूरी है।
तो करीब थोड़ा सा दूध हमने और डाल दिया है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा लग रहा था। तो टोटल मान के चलिए दो गिलास करीब के करीब हमने दूध डाला था। अब चीनी डालेंगे स्वाद अनुसार। तो ये सब सारा चीज़ हो जाए ना, लास्ट में ही चीनी डालिए, नहीं तो ये चावल हमारा पकेगा नहीं। चीनी पहले बिल्कुल मत डालिएगा। तो हमारा खीर बिल्कुल तैयार हो गया है, तभी हमने डाला है। अब डालते हैं तीन चार हरी इलायची। हरी इलायची को हमने बहुत ही अच्छे से छिलका निकाल के कूट लिया है और उसको इसमें डाल देंगे, डाल के अच्छे से चला देंगे। तो ये देखिए चीनी डालने से थोड़ी पतली भी हो जाती है खीर, मतलब पतली नहीं है, एकदम परफेक्ट है। अब गैस को करते हैं ऑफ। अब चलते हैं डेकोरेट करने इसको। तो हमने जो नारियल कद्दूकस करके रखा है ना, उसको डाल देंगे। काजू बादाम जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट्स है आप सब डाल सकते हैं इसमें। ये देखिए कितना मज़ेदार और एकदम टेस्टी टेस्टी बना था दोस्तों। आप इस प्रकार से बना के एंजॉय करिए, बहुत ही मज़ा आने वाला है। फिर हमने डाल दिया है गुलाब की पंखुड़ी। आज की हमारी ये रेसिपी बनके तैयार हुई है। तो ये देखिए, आपको अच्छी लग रही है तो लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए।